सो हेलो एंड welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का सोशल साइंस का chapter number three INDIA'S CLIMATE। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं video. You learn how to find the average daily and monthly temperature and rainfall in class 8. Based on what you learn, fill in the information about the weather in your area for the entire year in the following table. If needed, you can ask your teacher to help you. मतलब आपने कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान में या मैथ्स में आपने पढ़ा होगा कि किस तरीके से हम लोग एक दिन का डेली का एवरेज टेम्परेचर निकाल सकते हैं, हर महीने का एवरेज टेम्परेचर निकाल सकते हैं, हर महीने कितना रेनफॉल होता है इसका एवरेज जो है हम लोग निकाल सकते हैं। उसी के बेस पर आपको क्या करना है, ये जो टेबल आपको दिया हुआ है इस टेबल को आपको क्या करना है, फिल करना है। अगर आपको जरूरत पड़ता है तो आप अपने टीचर का हेल्प भी जो है ले सकते हैं। अब जैसे यहां पर देखिए दो जो है यहां पर आपको रो दिख रहा होगा, एक टेम्परेचर का रो जो कि डिग्री सेल्सियस में है और दूसरा है रेनफॉल इन मिलीमीटर। और आपको यहां पर 12 कॉलम दिख रहे होंगे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल का। तो अगर आपको जनवरी का क्या निकालना है, एवरेज टेम्परेचर निकालना है, तो आप क्या करेंगे, जनवरी 1 से लेके 31 जनवरी तक हर दिन का टेम्परेचर जो है उसको आप क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे और सबको 1 से लेके 31 जनवरी तक के सारे टेम्परेचर को आप प्लस करेंगे हर दिन का। जैसे किसी दिन का टेम्परेचर 20 होगा, किसी का 22 होगा, किसी दिन 26 होगा, किसी दिन जो है 18 होगा। तो इस तरीके से आप पूरे महीने के हर दिन के टेम्परेचर को नोट करेंगे और सबको प्लस करने के बाद जितने दिन है जनवरी में, तो जनवरी में कितने दिन होते हैं, 31, तो 31 उसको क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो ऊपर में क्या रहेगा, जनवरी मंथ के हर दिन के टेम्परेचर का समेशन और उसको 31 से डिवाइड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, जनवरी महीने का टेम्परेचर मिल जाएगा। उसी तरीके से अगर हमें जनवरी महीने का रेनफॉल निकालना है तो हर दिन कितना मिलीमीटर बारिश हुआ उसको प्लस करेंगे और 31 से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, फरवरी में क्या करेंगे, फरवरी के महीने के हर दिन के टेम्परेचर को ऐड करेंगे और उसको या तो हम लोग फरवरी मंथ अगर 28 का है तो 28 से डिवाइड करेंगे और 29 का है तो 29 से डिवाइड करेंगे। मार्च के हर दिन के टेम्परेचर को प्लस करेंगे और 31 से डिवाइड करेंगे। इस तरीके से आपका जो ये टेबल है आप क्या कर सकते हो, अपने आसपास के टेम्परेचर से जान सकते हो कि आपका जनवरी महीने का टेम्परेचर कितना होता है, फरवरी का कितना होता है, मार्च का कितना होता है। ये आप अपने लोकल एरिया का जो है टेम्परेचर और रेनफॉल जो है पता कर सकते हो। उसके बाद आपसे पूछ रहा है in which months do we receive the highest rainfall and why. अगर हम लोग हमारे छत्तीसगढ़ की बात करें तो सबसे ज्यादा जो हम लोग रेनफॉल जो रिसीव करते हैं वो हमारा कौन सा मंथ होता है, अगस्त मंथ जो होता है, वहां पर सबसे ज्यादा रेनफॉल जो है हम लोग रिसीव करते हैं।
What changes do we see in our surrounding when it rains? जब बरसात होती है तो अपने आसपास आप क्या-क्या चेंजेस जो है देखते हैं। जो पेड़ पौधे होते हैं वो क्या होते हैं, काफी ज्यादा फ्लरिश करने लगते हैं। कई सारे बैक्टीरिया, कीटाणु, कीड़े मकोड़े जो है क्या होते हैं, पैदा होते हैं। मच्छरों का जो नंबर है वो बढ़ने लगता है। किसान जो होते हैं वो खेतों में क्या क्या करते हैं, फसल उगाना शुरू करते हैं। ये सारे चेंजेस जो है हम लोग क्या करते हैं, अपने आसपास देखते हैं जब रेनी सीजन हमारा क्या होता है, स्टार्ट होता है। <clears throat> The diversity of weather makes our country distinctive. हमारे इंडिया में जो है क्या होता है, अलग-अलग वेदर के डाइवर्सिटी के कारण हमारा जो इंडिया है बाकी पूरे दुनिया के अलग-अलग कंट्रीज से क्या है, ये आपका बिल्कुल जो है डिफरेंट है। The main season in India are winter, summer and monsoon. हमारे इंडिया में तीन तरीके के सीजन हमको देखने को मिलते हैं, एक विंटर सीजन, एक समर सीजन और एक हमारा monsoon season. Of this the monsoon season is very important for us because our economy is agriculture based and agriculture depends on rain. और इन तीनों सीजन में हमारे इंडिया के लिए सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट सीजन है वो है हमारा कौन सा सीजन, मानसून सीजन। मतलब आप समझ लीजिए जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये जो तीन चार महीने हैं ये हमारे इंडिया के लिए क्या है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हमारे इंडिया का जो इकोनॉमी है, इकोनॉमी मतलब हमारे इंडिया में पैसा लोग कैसे कमाते हैं, तो मैक्सिमम जो लोग होते हैं वो हमारे इंडिया में पैसा कैसे कमाते हैं, तो उसका आंसर है एग्रीकल्चर बेस्ड, जो वो क्या करते हैं, एग्रीकल्चर बेस्ड एक्टिविटी करते हैं, उसी से उनका इनकम जो है होता है। तो अगर अच्छी बारिश होगी तो रेनफॉल अच्छा होगा, तो क्या होगा, क्रॉप का प्रोडक्शन जो है क्या होगा, अच्छा होगा। क्रॉप का प्रोडक्शन जब अच्छा होगा तो किसानों को क्या मिलेगा, पैसा जो है ज्यादा मिलेगा, तो देश की इकोनॉमी क्या होगी, ग्रोथ होगी कि नहीं होगी? आंसर है यस। तो हमारे इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्रीज के लिए मानसून सीजन जो होता है बाकी दोनों सीजन के कंपैरिजन में हमारे लिए जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है ये हो जाता है। ठीक है, क्यों इंपॉर्टेंट होता है समझ में आ गया। अभी जो है हमारा छत्तीसगढ़ भी जो है क्या है, अगर हमारे छत्तीसगढ़ में भी अच्छे से बारिश होगी तो क्या होगा, जो किसान है यहाँ के वो क्या करेंगे, अच्छे से फसल को उगाएंगे और बेचेंगे तो पैसा मिलेगा, तो इकोनॉमी में क्या करेंगे, कंट्रीब्यूशन करेंगे कि नहीं। तो हमारे छत्तीसगढ़ के लिए भी क्या हो जाता है, मानसून सीजन जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है हो जाता है। Many people die every year in the Gangetic Plain because of the extreme heat and loo, loo during summer and cold wave during winter. हम लोगों के इंडिया में जो है क्या होता है, हर साल जो गंगा के आसपास का जो प्लेन एरिया है, मतलब बेसिकली उत्तर प्रदेश, बिहार, ये एरिया के जो लोग होते हैं गर्मी के दिनों में क्या होते हैं, बहुत ज्यादा हीट वेव्स चलता है, जिसको कहा के हम लोग लोकल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, लू चलते हैं। आपको भी घर वाले बोलते होंगे कि आपका जो मार्च अप्रैल मई का महीना होता है घर से बाहर मत निकलो, लू निकल जाएगा। तो गर्मी के महीने में क्या होता है, यहाँ पर जो है बहुत ज्यादा जो है हीट वेव चलता है, जिसके कारण से बहुत सारे लोगों की क्या हो जाती है, मौत हो जाती है। इसके अलावा जब ठंडी का सीजन आता है तो इसी एरिया पर बहुत ज्यादा कड़ाके की ठंडी भी पड़ती है। तो दोनों चीजें एक्सट्रीम होती हैं, गर्मी भी एक्सट्रीम होती है और ठंडी भी एक्सट्रीम होती है यूपी बिहार वाले रीजन में, जिसके कारण से हर साल जो है क्या होते हैं, बहुत सारे लोगों की जो डेथ होती है वो हो जाती है।
Do such death occurs in other parts of India? इसके अलावा सिर्फ यूपी बिहार में ऐसा नहीं कि यहीं पर डेथ होता है, इसके अलावा इंडिया के अलग-अलग रीजन जैसे साउथ रीजन हो गया, नॉर्थ ईस्ट हो गया, वेस्टर्न रीजन हो गया, यहाँ पर भी जो है क्या होता है विंटर सीजन, रेनी सीजन में या सॉरी समर सीजन में जो है क्या होता है बहुत सारे लोगों की डेथ जो है हो जाती है। The rainfall in a day in the north eastern state of Meghalaya is equal to rainfall in 10 years in the Jaisalmer district of Rajasthan. मतलब आप देखिए हमारे इंडिया के ईस्टर्न पार्ट और वेस्टर्न पार्ट में कितना ज्यादा डिफरेंस है। मतलब ये कहा जा रहा है कि जो नॉर्थ ईस्टर्न हमारा रीजन है मेघालय, मेघालय में एक दिन में जितना बारिश होता है ना उतना बारिश जो है राजस्थान के जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट में 10 साल के बराबर होता है। मतलब जैसलमेर के 10 साल में जितना बारिश होगा ना उतना अकेला एक दिन कहां पे होता है, मेघालय में जो है होता है। क्योंकि मेघालय में ही दुनिया का सबसे ज्यादा रेनफॉल होने वाला प्लेस मासिनराम यहां पर क्या है, प्लेस है। The temperature drops to minus forty five degree Celsius at night in December in the town of the Dras in Jammu Kashmir. अब ये तो हो गया रेनफॉल का। ठंडी के दिनों में जो जम्मू कश्मीर का जो द्रास वाला एरिया है वहां का जो टेम्परेचर है वो जीरो से नीचे गिरकर माइनस फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस हो जाता है। मतलब जीरो से नीचे और जीरो पर तो जो पानी होता है वो बर्फ बन जाता है, ठीक है, उसके नीचे पर जीरो से 45 डिग्री और कम हो जाते हैं। मतलब इतना ज्यादा ठंडी होता है कि वहां इंसान नॉर्मल अगर ऐसे कपड़ा पहन के अगर रहूंगा बोलेगा तो जम जाएगा, मर जाएगा, ठीक है। During this month in Chennai in Tamil Nadu the night temperature is 22 to 25 degree Celsius. जहां पर एक तरफ हमारा नॉर्दर्न एरिया का जम्मू कश्मीर में टेम्परेचर माइनस फोर्टी फाइव डिग्री Celsius होता है, वहीं पर हमारे साउथ इंडिया तमिलनाडु में जो है क्या होता है, रात का टेम्परेचर जो है प्लस ट्वेंटी फाइव से twenty, twenty two, twenty two degree से लेके 25 डिग्री के बीच में जो है होता है। तो आप देख लीजिए कितना ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस जो है हमारे नॉर्थ और सदर्न रीजन में जो है होता है। Have you notice that the direction of the wind in the area where you live changes in different months of the year? ये चीज आपने भी नोटिस की होगी, आप जहां पर रहते हैं वहां पर साल भर में जो हवाओं का बहने का जो डायरेक्शन होता है वो हर समय क्या होता है, अलग-अलग जो है होता है। Sometime the winds blow from the north और north north east and sometimes from south and south west. कभी-कभी जो हवाएं बहती हैं वो नॉर्थ से चालू होती हैं साउथ की तरफ जाती हैं, या नॉर्थ ईस्ट से शुरू होकर जो है साउथ वेस्ट की तरफ जाती हैं। तो हवाओं का डायरेक्शन जो होता है वो हमेशा क्या होता है, बदलते रहता है। When there are floods in one part of India, there is drought in another part. Why does this happen? हमारे इंडिया में क्या होता है कि कई जगह पर कई बार ऐसा होता है कि कुछ जगह ऐसे होते हैं जहां पर बहुत ज्यादा बाढ़ आ जाता है, और कुछ जगह ऐसे होते हैं कि उसी समय पर जो है क्या होता है, सूखा से जो है क्या होता है, लोग जो परेशान रहते हैं। तो इंडिया का एक ही टाइम पे जो है हमें अलग-अलग सिचुएशन देखने को मिलता है। कहीं पर बहुत ज्यादा ठंडी होती है तो उसी समय गर्मी भी होती है, कहीं पर सूखा होता है तो कहीं पर बहुत ज्यादा फ्लड भी आ जाता है। तो ये डाइवर्सिटी है हमारे इंडिया की।
To understand why this happen, we need to first understand the processes that happens in our atmosphere. अब ये सब चीजें क्यों होती है कि क्यों कहीं पर बहुत ज्यादा ठंडी होती है तो उसी समय पर कहीं दूसरी जगह गर्मी होती है, कहीं पर एक दिन का जो बारिश होता है वो दस साल के बारिश के बराबर होता है, कहीं पर बाढ़ आता है तो कहीं पर सूखा क्यों रहता है। ये सारी बातें जो है अब हम लोग एक एक करके जो है चैप्टर में जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएँगे हम लोग देखते जाएँगे। सो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वेदर एंड क्लाइमेट। चलिए देखते हैं। The changes that occur in atmospheric condition like temperature, atmospheric pressure, wind, humidity, cloud and rainfall in any place in a short span of few minutes, days or month is known as weather. जब किसी स्पेसिफिक लोकेशन पर क्या होता है, हम ये देखते हैं कि जो एटमॉस्फेरिक कंडीशन है वो क्या होने लगती है, बदलने लगती है। कैसे बदलेंगी? कुछ मिनटों में, कुछ दिनों में या कुछ महीनों में। तो उसी को हम लोग उस पर्टिकुलर लोकेशन का क्या बोलते हैं, वेदर बोलते हैं। सो एटमॉस्फेरिक कंडीशन में क्या-क्या चीजें आती हैं? टेम्परेचर का चेंज हो जाना, प्रेशर का चेंज हो जाना, विंड का चेंज हो जाना, ह्यूमिडिटी का चेंज हो जाना, रेनफॉल का चेंज हो जाना। तो जब किसी एटमॉस्फेरिक कंडीशन में क्या होता है, किसी पर्टिकुलर टाइम में, पीरियड में हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर चेंजेस हो रहा है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वेदर जो है हम लोग बोलते हैं। The weather changes constantly, it can change many times in a day, so the morning can be very different from the afternoon. और ये मौसम जो ऐसा वेदर ऐसा है कि ये दिन में कई बार बदलता है। जैसे आप सुबह का वेदर देखेंगे तो आपको कुछ और मिलेगा, दोपहर का वेदर देखेंगे तो कुछ और मिलेगा, इवनिंग का वेदर देखेंगे तो आपको कुछ और मिलेगा, नाइट का वेदर क्या होगा, दिन के वेदर से कुछ और ही होगा। तो वेदर जो होता है वो हर घंटे हर मिनट जो होता है क्या होते रहता है, हमेशा चेंजेस जो है होते रहता है शॉर्ट टाइम में। तो वेदर क्या है समझ में आ गया? शॉर्ट टाइम में किसी स्पेसिफिक लोकेशन के एटमॉस्फेरिक कंडीशन में चेंज होना क्या कहलाता है, आपका वेदर कहलाता है। ठीक है, आगे देखते हैं क्लाइमेट क्या होता है। Climate is the weather condition over a long duration of time. Weather जो होता है वो आपका क्या है, शॉर्ट टर्म होता है, जबकि क्लाइमेट जो होता है वो किसी एक स्पेसिफिक लोकेशन का कई सालों का वेदर कंडीशन को जो है हम लोग देखते हैं। Long duration means the average weather condition over more than thirty years. तीस साल से ज्यादा का हम लोग अगर वेदर को हम लोग देखते हैं तो उस तीस साल के वेदर को जो है हम लोग क्या बोलते हैं, वहाँ का क्लाइमेट जो है हम लोग बोलते हैं। सो आपको डिफरेंस समझ में आ गया। वेदर जो होता है ये आपका शॉर्ट टर्म के लिए होता है, कुछ दिनों के लिए हो सकता है, कुछ घंटों के लिए हो सकता है, कुछ महीनों के लिए हो सकता है। लेकिन क्लाइमेट जो होता है वो एटमॉस्फेरिक कंडीशन में जो चेंजेस होते हैं तीस सालों में, उसको जो है हम लोग क्या करते हैं, तीस से ज्यादा सालों में क्या-क्या एटमॉस्फेरिक कंडीशन में चेंज हो रहा है, जब उसको स्टडी करते हैं तो उस लोकेशन का क्या कहलाता है, क्लाइमेट जो है कहलाता है।
We can understand the climate of a place by looking at the weather statistics of people. For example, if we add the maximum and minimum temperature during a day in that place that divided by 2, we get the average day temperature of this place. अब जो है हम लोग यहाँ पर अगर देखें कि कैसे हम लोग वेदर को कैलकुलेट करते हैं, तो जैसे मान लो हमें दिन का क्या करना है, एवरेज टेम्परेचर निकालना है। जैसे आज हमारा क्या है, थर्टी फर्स्ट अगस्त है, तो थर्टी फर्स्ट अगस्त का हमें एवरेज टेम्परेचर निकालना है। तो हम क्या करेंगे, थर्टी फर्स्ट अगस्त का जो भी मैक्सिमम टेम्परेचर होगा आज का, उसको क्या करेंगे, जो भी आज का मिनिमम टेम्परेचर होगा उसके साथ प्लस कर लेंगे और टू से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। जैसे मान लेते हैं कि मैक्सिमम टेम्परेचर हमारा 40 डिग्री है फॉर एग्जाम्पल, और मिनिमम टेम्परेचर हमारा 20 डिग्री है, दोनों को प्लस करेंगे और टू से डिवाइड कर देंगे तो 40 प्लस 20 हो जाएगा 60, 60 अपॉन में 2 मतलब ये हो जाएगा 30 डिग्री। तो हम लोग बोलेंगे कि थर्टी फर्स्ट अगस्त का जो एवरेज टेम्परेचर है वो हमारा कितना है, 30 डिग्री है। तो <clears throat> दिन का एवरेज टेम्परेचर कैसे निकालते हैं समझ में आ गया, maximum plus minimum divided by two. चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> In the same way <clears throat> we can calculate the average monthly temperature by adding the daily average temperature during this month and dividing the total by 30 और थर्टी फर्स्ट। हम लोग क्या करेंगे, एक दिन का निकालना है तो उस दिन का मैक्सिमम और उस दिन का मिनिमम दोनों को ऐड करके दो से डिवाइड कर देंगे। अगर पूरे महीने का निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, हर दिन का जो एवरेज टेम्परेचर जो हमने निकाला है maximum plus minimum divided by two करके, हर दिन कैसे टेम्परेचर को हम लोग क्या करेंगे, तीस दिन का अगर महीना तीस दिन का है तो तीसों दिन को ऐड करेंगे, इकतीस दिन का महीना है तो इकतीस, इकतीस दिन के टेम्परेचर को ऐड करेंगे, अट्ठाईस दिन का महीना है तो अट्ठाईस, उनतीस दिन का महीना है तो उनतीस दिन के एवरेज टेम्परेचर को हम लोग प्लस करेंगे और उस महीने में जितने डेज हैं उससे हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो हमें महीने का एवरेज टेम्परेचर जो है मिल जाएगा। उसी तरीके से अगर हमें पूरे साल का एवरेज टेम्परेचर निकालना है तो जिस तरीके से हमने हर महीने का एवरेज टेम्परेचर निकाला, जनवरी का, फरवरी का, मार्च का, अप्रैल का, सारे महीनों के टेम्परेचर को हम लोग ऐड कर देंगे और साल में कितने महीने होते हैं, बारह, तो बारह महीने से हम लोग उसको क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। अगर हमें तीस साल का निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, तीस साल के एवरेज टेम्परेचर को प्लस करेंगे और थर्टी से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो इस तरीके से हमें क्या मिलेगा, दिन का, सप्ताह का, या महीने का, या ईयर का, या तीस साल का हम लोग एवरेज टेम्परेचर जो है निकाल सकते हैं। Temperature is one component of climate. Temperature जो होता है ये आपका क्लाइमेट का एक कंपोनेंट होता है। इसके अलावा क्लाइमेट में और भी कंपोनेंट्स आते हैं, जैसे एयर का प्रेशर कितना है, विंड की स्पीड कितनी है, ह्यूमिडिटी कितना है, क्लाउड कवर कितना है, रेनफॉल कितना हो रहा है। ये सारे कंपोनेंट्स मिलकर क्या करते हैं, किसी जगह के क्लाइमेट को जो है मनाते हैं।
We can find out the climate of a place by studying all these components together. Temperature and rainfall directly impact agriculture, industry, transportation, construction, etc. तो अगर हमें किसी भी लोकेशन के क्लाइमेट को स्टडी करना है तो हम ये सारे चार पांच जो कंपोनेंट्स हमको मिल रहे हैं, ये सारे कंपोनेंट्स को हम लोग क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। और इन कंपोनेंट्स में जो दो मेजर कंपोनेंट्स है जो कि बहुत ज्यादा इफेक्टिव हैं, वो है आपका टेम्परेचर और रेनफॉल। टेम्परेचर और रेनफॉल ही डिसाइड करता है कि एग्रीकल्चर किस टाइप का होगा, इंडस्ट्रीज कैसे चलेंगी, ट्रांसपोर्टेशन कैसे रहेगा, कंस्ट्रक्शन काम कैसा होगा। क्योंकि बहुत ज्यादा बारिश होगी तो एग्रीकल्चर बर्बाद हो जाएगा, इंडस्ट्रीज बर्बाद हो जाएंगी, ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो पाएगा, बाढ़ आएगा तो सड़कें टूट जाएंगी, पुल टूट जाएंगी, कंस्ट्रक्शन का काम नहीं हो पाएगा। टेम्परेचर बहुत ज्यादा हुआ तो सड़कें गर्म हो जाएगी, जिसके कारण से उस पर चलना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो टेम्परेचर और रेनफॉल दो ऐसी चीजें हैं जो कि क्या करती हैं, बहुत ज्यादा जो है इंपैक्ट जो है करती हैं। आगे बोल रहा है देखिए, write the formula to find average daily, monthly, annual temperature. ये तो हमने बता दिया। अगर दिन का निकालना है तो आप क्या करेंगे, दिन का मैक्सिमम टेम्परेचर और दिन का मिनिमम टेम्परेचर दोनों को प्लस करके आप क्या करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे। अगर महीने का चाहिए तो हर महीने, हर महीने के टेम्परेचर, महीने में जितने भी दिन होते हैं हर दिन का एवरेज टेम्परेचर आप निकालेंगे और सबको प्लस करेंगे, और महीना जितने दिन का है आप उससे डिवाइड कर देंगे। अगर तीस का महीना है तो तीस से डिवाइड करेंगे, इकतीस का महीना है तो इकतीस से डिवाइड करेंगे, अट्ठाईस का महीना है तो अट्ठाईस से डिवाइड करेंगे। साल का कैसे निकालेंगे, तो ट्वेल्व मंथ्स का एवरेज टेम्परेचर को ऐड कर देंगे, उसको ट्वेल्व से क्या करेंगे हम लोग, डिवाइड जो है कर देंगे। चलिए आगे देखते हैं। अब फैक्टर जो होते हैं ऐसे कौन-कौन से हैं जो क्लाइमेट को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, वही फैक्टर्स होंगे जो अभी हमने पढ़े हैं। चलिए, the earth surface is very vast and varied, varied. जो हमारा अर्थ का जो सरफेस है ये क्या है, बहुत ज्यादा बड़ा है और बहुत ज्यादा हमें वेरिएशन देखने को जो है मिलता है। There are continents and ocean, हमारे अर्थ में बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स और बहुत सारे क्या हैं, ओशन हैं। The surface of the continent is not the same everywhere. और जो कॉन्टिनेंट्स है, जैसे एशिया कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, North America, South America, Australia, ये जितने भी जो हमारे जो क्या बोलते हैं कॉन्टिनेंट्स हैं, इसके जो कॉन्टिनेंट्स का जो एरिया है या ये कॉन्टिनेंट्स का जो बनावट है वो हर जगह सेम नहीं है। कहीं पर आपको बहुत बड़े-बड़े पहाड़ मिलेंगे, कहीं पर आपको रेगिस्तान मिलेगा, कहीं पर आपको पानी मिलेगा, ठीक है। Some place have high mountains, some have plain, some places have dense forest, some have vast desert, है कि नहीं। कहीं आपको जो कॉन्टिनेंट्स मिलेंगे उसमें कई जगह ऐसे होंगे जो प्लेन होंगे, कुछ जगह ऐसे होंगे जहां बड़े-बड़े माउंटेन्स होंगे, कुछ जगह ऐसे होंगे जहां पर बहुत ज्यादा डेंस फॉरेस्ट होगा, कुछ जगह ऐसे होंगे जहां पर जो है डेजर्ट हो, जैसे राजस्थान हो गया, अफ्रीका का जो है हमारा सहारा डेजर्ट हो गया। तो ऐसे हमको जो है कॉन्टिनेंट में डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज जो है देखने को जो है मिलती है।
The ocean are also not evenly spread across the earth surface. इसके अलावा जो ओशन है वो ओशन भी हमारे अर्थ में इवनली डिस्ट्रीब्यूट नहीं है। अगर हम लोग देखते हैं so water covers 39% of the northern hemisphere. अगर हमारे अर्थ को दो हिस्से में अगर हम लोग बांट दें, नॉर्थ वाला हिस्सा और साउथ वाला हिस्सा, तो नॉर्थ वाला हिस्सा में जो है क्या है आपका 39% जो है आपका क्या है लैंड मास का 39% एरिया पर पानी है। जबकि सदर्न रीजन की बात करें तो टोटल एरिया का सदर्न रीजन का 81% एरिया पर क्या है पानी है। इसका मतलब वाटर जो है सबसे ज्यादा कहां पर है, हमारे सदर्न रीजन में है। This surface difference influence the process of heating and cooling of the atmosphere. और यही प्रोसेस जो होता है जिसके कारण से क्या होता है, हीटिंग और कूलिंग प्रोसेस जो होता है वो आपका क्या होता है, इन्फ्लुएंस होता है। This uneven heating and cooling of the atmosphere is what controls the climate. The main causes of climate variation in the Indian subcontinent are the following. हमारे इंडिया में ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो फैक्टर्स क्या करते हैं हमारे इंडिया के जो है क्या बोलते हैं क्लाइमेट को इफेक्ट करते हैं। वो है पहला आपका लैटिट्यूडनल पोजीशन। ये लैटिट्यूडनल मतलब अर्थ में कुछ इमेजिनरी लाइंस बनी हुई हैं, आपको पता होगा जो हॉरिजॉन्टल लाइंस बनी हुई हैं इसको लैटिट्यूड बोलते हैं और जो वर्टिकल लाइंस बनी है इसको लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। तो जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं ये लाइंस के कारण से क्या होता है एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो होती है वो डिफाइन होती है। दूसरा एल्टीट्यूड, तीसरा है डिस्टेंस फ्रॉम द सी, कोई लोकेशन समुद्र से कितना दूर है, वहां का एयर प्रेशर कैसा है, हिमालय रेंजेस के पास या हिमालय रेंजेस से दूर है। ह्यूमन फैक्टर्स, क्योंकि ह्यूमन फैक्टर्स आज के डेट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि ह्यूमंस ने क्या किया है बहुत जगह कंस्ट्रक्शन का काम कर दिया, जिसके कारण से भी जो है वहां का क्लाइमेट कंडीशन जो होता है वो क्या होता है आपका इफेक्ट होता है। तो इस वीडियो में हम लोग यही तक देखेंगे। अगले वीडियो में फिर हम लोग डिटेल से स्टडी करना चालू करेंगे कि जो लैटिट्यूडनल पोजीशन है किस तरीके से एटमॉस्फेरिक प्रेशर को क्या करता है, इफेक्ट करता है। तब तक आप अच्छे से पढ़ते रहिए, कोई डाउट होगा तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।